Hey guys, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे kacchi dabeli, बिल्कुल वैसे जैसे स्ट्रीट्स में मिलती है। तो सबसे पहले हमने लिए हैं चार से पाँच मीडियम साइज़ के आलू बॉईल करके, और हम उसको ग्रेट कर रहे हैं ताकि उसमें लम्स नहीं रहेंगे। फिर हमने एक पैन लिया है, उसमें तीन से चार टेबलस्पून ऑयल डाला है और मीडियम फ्लेम पे। um, तेल गरम होने पे जो भी हमने आलू लिया था उसको सारा हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे kacchi dabeli मसाला। हमने लिया है सिद्धि kacchi dabeli स्पेशल मसाला। आप कोई सा भी ले सकते हो जो आपके यहाँ पे अवेलेबल हो। और हम इसको डालेंगे तीन से चार चम्मच, और हमने आलू ली थी चार से पाँच मीडियम साइज़ की। इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिएगा। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ये ऐसे दिखने लगेगा। फिर इसको आप किसी भी बर्तन में निकाल लीजिए और धनिया जो है उसको बारीक काट के उसके ऊपर सजा दीजिएगा, बिल्कुल ऐसे। एंड we are ready. अब हमारा एंड प्रोडक्ट रेडी है। बाकी चीज़ें जो हमको लगेंगी वो है एक बोल बारीक कटा हुआ प्याज, ग्रीन चटनी, टैमरिंड चटनी, सेव बारीक, ग्राउंड नट्स, अनारदाने, पोमोग्रेनेट सीड्स और चीज़। और हमको लगेगा बटर थोड़ा सा। फिर हम पाव लेंगे, उसको हाफ कट करेंगे, एक साइड पे लगाएँगे हम पुदीने की हरी चटनी। उसके लिए आ, मैं लिंक डाल दूँगी नीचे, आप देख सकते हो उसको कैसे बनाना है। फिर दूसरी तरफ हम डालेंगे इमली चटनी और उसके बाद हम लेंगे हमारा आलू वाला मिक्सचर जो हमने बनाया था, वो एक साइड पे लगा देंगे। फिर इसके ऊपर हम थोड़े से ऑनियन बिछा देंगे, उसके बाद अनारदाने बिछा देंगे, that is pomegranates. उसके बाद ग्राउंड नट्स, पीनट्स और फिर उसके बाद थोड़ी सी सेव डाल देंगे और चीज़ हमारा ग्रेट कर लेंगे।
जितना भी आपको पसंद है उतना, नहीं भी डाला तो भी चलेगा, अच्छी टेस्ट करती है बहुत। फिर इसको हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे ऊपर से और साइड करके रख देंगे।
ऐसे आपको जितने पसंद है उतने बना के रख दीजिएगा। फिर एक पैन लीजिएगा, उसको मीडियम फ्लेम पे ऑन कर देना।
फिर इसके ऊपर हम थोड़ा सा बटर डालेंगे, अपनी dabeli रख देंगे। एक साथ हम दो भी dabeli कर सकते हैं। उसके बाद गर्म होने के बाद ऊपर से थोड़ा सा बटर लगाइएगा और दोनों जो dabeli है उनको पलट देना। फिर जैसे हमारी dabeli क्रिस्पी और ब्राउन कलर की हो जाए, वो रेडी हो गई है, उसको निकाल लेना।
फिर हम इसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर लेंगे। उसके बाद उसके ऊपर थोड़े से अनारदाने डाल देंगे और आपकी dabeli रेडी है।
प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको कैसी लगी। I hope you enjoy it. If you have not subscribed to my channel, please subscribe. See you in the next one. Bye.